शौर्य स्थल युद्ध स्मारक, ठीक है, मतलब बेसिकली war memorial हो गया। हम garhi cantt में हैं, ये सामने मेरी गाड़ी पार्क की हुई है और वो वहाँ सामने ये युद्ध स्मारक है। तो आइए मैं आपको वहाँ लेके चलता हूँ। ये आप देख सकते हैं श्री राजनाथ सिंह जो कि माननीय रक्षा मंत्री हैं भारत सरकार के, उनके द्वारा इसको इनॉग्रेट किया गया है हाल फिलहाल में, कोई बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है, ये हाल फिलहाल में न्यूली कंस्ट्रक्टेड है। तो war memorial में तो आपको पता ही क्या देखने को आपको मिलेगा, हमारे जवानों की जो वीर कहानियाँ, उनसे रिलेटेड बातें और जो शहीद हुए हैं उनके किस्से, उनके नाम, उनको इज़्ज़त दी जा रही है बेसिकली। इस तरीके से उन्हें याद रखा जा रहा है हमेशा हमेशा के लिए, क्योंकि जो उन्होंने भारत के लिए किया है, भारत की मिट्टी के लिए किया है, तो उनका उनको मान सम्मान देना, उनको इज़्ज़त देना तो ये तो बनता ही है, ये तो उनका हक है बेसिकली। तो आइए अंदर की तरफ चलते हैं। गूगल मैप पे इसका एड्रेस दिया हुआ था four by two New Cantonment Road, Triveni Nagar, Garhi Cantt, Dehradun, Uttarakhand. ठीक है, ये हो गया इसका पूरा एड्रेस। garhi cantt जो कि Dehradun में है, तो वहाँ ये स्थित है। टाइमिंग लिखा हुआ था गूगल मैप पे शाम को पाँच बजे खुलता है, शाम को सात बजे बंद होता है। बट मुझे लगा ये बेसिकली पार्क है जिसको बस डेडिकेट किया गया है हमारे सोल्जर्स के लिए, चाहे वो आर्मी के हों, नेवी के हों। वो सामने शिप का मॉडल दिया हुआ है, आप उसे पास में जाके भी देख सकते हैं। एक्चुअली बरसात हो रही थी तो मेरे हाथ में छाता था, तो मैं एक हाथ से बस रिकॉर्ड कर रहा था, एक हाथ से छाता अम्ब्रेला पकड़ा हुआ था। ये हमारा रिस्पेक्टेड इंडियन फ्लैग है। तो मौसम अच्छा हो रखा है आज, तो आप यहाँ पे आ सकते हैं। garhi cantt से आप कभी गुजर रहे हो तो दो पल गाड़ी रोकिएगा, थोड़ा सा आइएगा, हमारे जो शहीद जवान हैं उन्हें थोड़ा सा सम्मान दीजिएगा। ऐसी जगह पे आने से अपने लिए भी, खुद को भी अच्छा महसूस होता है, और जो हमारे सैनिक हैं जिन्होंने वीरगति प्राप्त की है, जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ दी है अपने देश के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपनी जान जो दी है और निस्वार्थ भावना से, तो उनको एक तरह से इज़्ज़त दे सकते हैं हम। जो चला गया तो चला गया, लेकिन वो इतने एक नोबल कॉज के लिए गए हैं तो उनको इज़्ज़त देना तो बनता है। ये आप सामने देख सकते हैं, ये भारत का झंडा है, ठीक है, इंडियन नेशनल फ्लैग, भारत का परचम हो गया। और ये आप देख सकते हैं, ये जो इस तरीके से ये वॉल सी है, इस पे जो है ये इंडियन ट्राई सर्विस लिखा हुआ था, मतलब Indian Army, Indian Air Force and Indian Navy. उसमें ये जो भी है हमारे भारतीय सैनिक हैं, चाहे किसी भी सेना के हो, वायु सेना, थल सेना, नौ सेना, तो इनके नाम, उनके रैंक्स और उनके बारे में जानकारी दी हुई है, आप पढ़ सकते हैं आराम से, ठीक है। तो बस जैसा कि war memorial में होता है, आप war memorial अगर आपने कभी विज़िट किया होगा, मैं जम्मू में था तो वहाँ भी मैंने एक विज़िट किया था, तो बट वहाँ वीडियो नहीं अलाउ कर रहे थे शूट करने के लिए। यहाँ पे मुझे लगा शायद अगर गार्ड साहब फौजी होंगे तो शायद वो पता नहीं अलाउ करेंगे नहीं करेंगे, बट मेरे ख्याल में सिविलियन थे यहाँ पे जो गार्ड साहब थे ना, तो उन्होंने फिर मना नहीं किया। मैंने उनसे इजाज़त मांगी कि मैं शूट कर लूँ। ये सामने इंडियन एयरफोर्स का एक विमान खड़ा था, आप देख रहे हैं, ठीक है, वो शिप हो गई, इंडियन नेवी की शिप हो गई है। तो अच्छी जगह है, खूबसूरत जगह है। मेरे ख्याल में जो यहाँ garhi cantt में रहते होंगे वो तो उन्होंने तो यहाँ से गुजरे भी होंगे और वो शायद अंदर भी आए होंगे। बाकी जो नहीं आए हैं उनके लिए वीडियो हो गया कि आप इसे देख के आप अपना मन बनाएं और यहाँ पे आएँ। Thank you, bye.